दूसरा जो टॉपिक हम लोग पढ़ेंगे, अभी स्टार्टिंग में मैटर वेव और डी ब्रॉगली पढ़ा, अब quantumtheory of light पढ़ लेते हैं, ठीक है। Quantum theory of light, quantumtheory कहता क्या है, ठीक है। जैसे मैंने यहाँ पे एक प्लेट ले लिया है, उसमें लाइट आ रहा है, ठीक है, फोटोन पार्टिकल प्लेट में, ठीक है, फोटोन लाइट पार्टिकल। तो लेट लाइट ऑफ वेवलेंथ हम मैंने मान लिया लैम्डा, फ्रीक्वेंसी एफ, और दो जो इंसिडेंट ऑन प्लेट एरिया उसको ए ले लिया, ठीक है। तो प्लैंक्स फार्मूला क्या होता है, प्लैंक्स फार्मूला हम लोग ने इससे पहले थोड़ा सा पढ़ा, आपको ड्राइव करके दिखाया था, E equal to H F, और एच जो हमारा है ये लिख दिया यहाँ पे मैंने, और एफ जो हमारा क्या है सी बाई लैम्डा होता है, मैंने यहाँ पे लिख दिया। एच हमारा क्या है यहाँ पे प्लैंक्स कांस्टेंट, जिसका वैल्यू हमारा क्या था six point six into ten to the power minus thirty four. अब इसके लिए यहाँ पे आप देखिए, मैंने यहाँ पे अगर तीन चीज़ यहाँ पर फाइंड करना ज़रूरी है, इंटेंसिटी इसका, पावर इसका, और इसका टोटल इंटेंसिटी एनर्जी। ये तीन चीज़ हम लोग को फाउंड करना, मतलब इसमें निकालना है। इसी से रिलेटेड जेई में क्वेश्चंस आते हैं कभी-कभी। तो जैसे मैंने यहाँ पे देखिए आपके लिए निकाल के रखा है, टोटल इंसिडेंट एनर्जी अगर निकालना है उसमें तो, तो total incident energy, light energy on a plate, मतलब फोटॉन, ठीक है, E naught equal to N naught E equal to N naught, E के जगह पे हम, हमारा क्या हो जाएगा एच एफ, ठीक है, एफ के जगह पे हमारा क्या हो जाएगा सी बाई लैम्डा जो होता है फॉर्मूला। यानी कि जो एन नॉट जो हमारा यहाँ पे है, क्या एन नॉट क्या है, total number of photon incident rate of light energy incident on plate per second, मतलब कि वहाँ पे पर सेकेंड में कितना इंसिडेंट रेट हो रहा है, ठीक है। तो वैसे इंसिडेंट पावर क्या हो जाएगा, इंसिडेंट पावर क्या हो जाएगा यहाँ पर, यानी कि पावर, पावर का बात हो रहा है, यानी कि वर्क डन, ठीक है। तो पावर क्या हो जाएगा, N equal to H C by lambda, ठीक है, N equal to H C by lambda. हम लोग इंसिडेंट पावर का भी बात कर रहे हैं यहाँ पे, ये हमारा इंसिडेंट टोटल एनर्जी था, ठीक है। यहाँ पे पावर हो जाएगा, तो हमारा power equal to W by equal to N H, H C by lambda. N जो हमारा यहाँ पे क्या है, एन हमारा क्या है, जब वर्क डन का बात हो रहा है यानी कि टाइम का भी बात होगा वहाँ पे, ठीक है। तो एन जो हमारा क्या है, number of photon incident per second per time, यानी कि वर्क डन का बात हो रहा है यहाँ पे। तो हमारा वर्क डन का अगर, आ, देखा जाए तो कुछ ऐसा हम लोग लिखते हैं यहाँ पे, देखिए W equal to D E by D T, E का हमारा वैल्यू क्या आया हुआ था यहाँ पे, ठीक है, ई का वैल्यू हमारे स्टार्टिंग में क्या था, एन नॉट एच सी आया हुआ था, ई का हमारा वैल्यू। तो हम कुछ ऐसा लिख सकते हैं, H C by lambda, ठीक है, यहाँ पे, ठीक है। तो ये हमारा एन नॉट को हम निकाल लेते हैं, बाकी सब तो हमारा कांस्टेंट है, ठीक है। एन नॉट को हम लोग बाहर निकाल लेते हैं, D N naught D T, तो हमारा क्या आ जाएगा ये N naught delta T, delta T. अगर इसको देखा जाए यानी कि छोटे टाइम मतलब छोटा नंबर और छोटा टाइम का बात हो रहा है, इसको हम पूरा नंबर मान लेते हैं, एक N, capital N, capital N मान लिया। तो यानी कि हमारा वर्क डन जो है यहाँ पे इंसिडेंट पावर क्या आ गया, W equal to N H C by lambda. अगर एच सी को हम लोग रिप्लेस करते हैं एफ से तो हमारा कुछ ये इक्वेशन आएगा। अभी मैंने इसको सिर्फ डिराइव करके बता दिया ये वाला इक्वेशन को कैसे डिराइव हुआ, ठीक है। टोटल यहाँ पर आ जाइए, अब इंसिडेंट ऑफ इंटेंसिटी का बात करेंगे इसमें, ठीक है। इंटेंसिटी ऑफ इंसिडेंट लाइट, उसका इंटेंसिटी कितना होगा, it is a light energy incident per unit area per second, per unit area per unit second per unit time, ठीक है। हम लोग टाइम का बात करेंगे, इसमें एरिया भी बात होगा, इसमें टाइम भी बात होगा, ठीक है, दोनों में। तो देखिए इंटेंसिटी इक्वल टू हम लोग कुछ ऐसा लिख सकते हैं, डी ई नॉट एरिया, ठीक है, बाई डी टी, ठीक है। तो इसके जगह पे हम लोग कुछ ऐसा लिख सकते हैं, यहाँ पे अभी मैंने पहले जो लिखा था डब्ल्यू इक्वल टू, इसको डब्ल्यू लिख सकते हैं डायरेक्ट, अभी इससे पहले मैंने डिराइव किया था, ठीक है, वर्क डन का, तो वही लिख दिया मैंने बाई एरिया एच। यहाँ पे देखिए डब्ल्यू की जगह पे हम लोग कुछ ऐसा आ जाएगा N H F by area, ठीक है, एफ के जगह पे सी बाई लैम्डा, यानी कि इंटेंसिटी हमारे पास अगर देखा जाए, अगर इंटेंसिटी हमारा, हमारा क्या आएगा यहाँ पे, इंटेंसिटी हमारा क्या आएगा यहाँ पे, तो देखिए अगर हम आपका एन और एरिया को अगर स्मॉल एन मान लेते हैं, ठीक है, स्मॉल एन, स्मॉल एन हमारा क्या है तो number of photon incident per unit area per unit time, उसके बारे में बात कर रहे हैं, ठीक है। तो इंटेंसिटी हमारा क्या हो गया, स्मॉल एन एच एफ, तो एच के जगह पे हम सी बाई लैम्डा, तो हमारा कुछ इंटेंसिटी ये आ गया। तो ये देखिए मैंने तीनों फार्मूला को आपके लिए अच्छे से रिवीजन करने के लिए यहाँ पे लिख के रखा है कि कैसे आप लोग याद करिएगा। देखिए जब total incident energy E equal to N naught H F, यानी कि N naught H C by lambda, यहाँ पे वर्क डन हुआ जैसे इंसिडेंट पावर का, तो उसमें क्या होगा डब्ल्यू इक्वल टू, यहाँ पे एन नॉट था, यहाँ पे एन आ गया, एच एफ, ठीक है, N H C by lambda. यहाँ पे इंटेंसिटी क्या हो जाएगा, तो इंटेंसिटी क्या होगा, I equal to एन स्मॉल एन, यहाँ पे एन, एन नॉट था, यहाँ पे कैपिटल एन था, यहाँ पे स्मॉल एन, ठीक है। सिर्फ सब में एन का चेंज हो रहा है, मगर सब में एन का चेंज हो रहा है वो तो ठीक है, मगर सब में अलग-अलग बात हो रहा है। उसमें टोटल इंसिडेंट एनर्जी का बात हो रहा है फोटोन का, ठीक है। इसमें, इसमें जो फोटोन है क्या है, पर, अ, सेकंड वाले में पर, पर यूनिट टाइम है, ठीक है। यहाँ पे per unit time per unit area है, ठीक है, थर्ड वाले में। तो ये चीज़ ज़रूरी है। कहीं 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 देखिएगा फ्रीक्वेंसी एफ जगह कहीं कहीं फ्रीक्वेंसी एफ लिखता है, कहीं कहीं पे आपका न्यू लिखता है, ठीक है, न्यू। मैं आपको इसमें, अ, कंफ्यूज नहीं होना है, ठीक है।